हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास नंबर 18, जिसके अंतर्गत हम लोग चर्चा करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिंधु सभ्यता एवं वैदिक संस्कृति की तुलना, क्योंकि दोनों ही टॉपिक को हम लोगों ने बहुत ब्रीफली एनालिसिस किया है, बहुत सारे फैक्टरों के माध्यम से इसको स्टडी भी किया है। तो अब लास्ट में अब इन दोनों को आप लोग क्या समझे हुए हैं, किस प्रकार से दोनों को आप कंपेरेटिव एक जो कंपैरिजन के तौर पे आप एक तुलनात्मक स्टडी कर सकते हैं, इसका हम लोग आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे जब भी सिंधु सभ्यता हो गया, वैदिक काल संस्कृति की जब भी बात आती है तो दोनों ही देखिए प्राचीन भारतीय इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण कालखंडों में से एक है। अब यहाँ पे दोनों सभ्यताएं अपने स्वरूप को लेके कालक्रम एवं विशेषताओं में पर्याप्त अंतर लिए हुए हैं, इसीलिए यहाँ पे हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि इसका जो तुलनात्मक अध्ययन करना है यहाँ पे। और इस क्रम में अगर तुलनात्मक अध्ययन अगर हम लोग शुरू करते हैं तो दो चीज़ यहाँ पे आएगा, कुछ यहाँ पे समानता के बिंदु भी मौजूद रहेगा और कुछ यहाँ पे असमानता के बिंदु भी यहाँ पे मौजूद रहेगा। अगर दोनों को देख लेंगे तो हम दोनों को एक बेहतरीन तरीके से हम लोग तुलना कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे समानता के बिंदु के अंतर्गत हम लोग क्या-क्या यहाँ पे शामिल कर सकते हैं। तो देखिए, चाहे वो हड़प्पा सभ्यता हो, चाहे वो वैदिक संस्कृति हो, दोनों सभ्यताओं में कहा जा रहा है कि कृषि प्लस पशुपालन प्रमुखता दोनों में मौजूद था। दोनों ही सभ्यताओं में सिक्के का प्रयोग कहा जा रहा है कि पूरी तरीके से अनुपस्थित था, सिक्का मिला ही नहीं है। हड़प्पा काल में ठीक है मुहर मिला हुआ है, ना कि सिक्के मिले हैं। उसी तरीके से उत्तर वैदिक काल तक आते आते सिक्कों का प्रचलन तो था लेकिन हर जगह नहीं था। तो इतिहासकारों के द्वारा सिक्के के प्रामाणिकता को लेके उत्तर वैदिक काल में पूरी तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया गया है। साथ में यहाँ पे कहा जा रहा है कि दोनों ही सभ्यताओं में उपासना स्थल के रूप में मंदिर का अभाव था, मंदिर दोनों ही जगह से मिला नहीं है। प्रकृति की विभिन्न शक्तियों की पूजा दोनों सभ्यताओं में की जाती थी। खान पान रहन सहन में भी कुछ समानता के दृष्टिगोचर यहाँ पे नजर आते हैं। तो कुल मिला के समानता के बिंदु के अंतर्गत इतने सारे पॉइंट को आप शामिल जरूर कीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे असमानता के बिंदु, ये काफ़ी लंबा चौड़ा है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कालगत अंतर। अब देखिए दो चीज़ें यहाँ पे, एक हड़प्पा सभ्यता, दूसरा वैदिक संस्कृति। दोनों को थोड़ा सा हम लोग देखते चलते हैं। तो दोनों ही सभ्यताएं भिन्न भिन्न समय में अस्तित्व में आई। सिंधु सभ्यता, एस, एस के लिए मैं ध्यान रखिएगा सिंधु का प्रयोग करूंगा और दूसरा वी के लिए मैं वैदिक का प्रयोग करूंगा। तो सिंधु सभ्यता कहा जा रहा है कि अपने परिपक्व अवस्था में लगभग पच्चीस हजार बीसी से लेके ठीक है उसके अलावा पच्चीस हजार नहीं होगा, पच्चीस सौ बीसी, पच्चीस सौ बीसी से लेके अठारह सौ बीसी के बीच चलती रही। उसी प्रकार वैदिक संस्कृति को अगर देखा जाए तो लगभग 1500 से लेके लगभग 600 बीसी तक ये चलती रही। कालगत अंतर में दोनों के समय में अंतर नजर आ रहा है। उसी तरीके से यहाँ पे संस्थापकों में अंतर, सिंधु सभ्यता की जो स्थापना है यहाँ पे, जिससे कि यहाँ पे बहुत सारे जो प्रजाति शामिल थी, जैसे कि भूमध्य सागरीय होगा, मेडिटेरियन वाले, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे मंगोलाइड हो गया, अल्पाइन हो गया, अल्पाइन के अलावा प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड हो गया, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजातियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही। लेकिन वैदिक संस्कृति के, ठीक है, यहाँ पे जो इसके जो संस्थापक थे टोटल यहाँ पे कोई मिक्स नहीं था, आर्य लोगों की संख्या यहाँ पे सबसे अधिक थी। उसी तरीके से यहाँ पे है भौगोलिक अंतर, सिंधु सभ्यता का जो विस्तार है यहाँ पे, एस सिंधु सभ्यता लगभग देखा जाए तो सिंधु नदी से लेके, ठीक है, सिंधु नदी से लेके नर्मदा नदी के आसपास के क्षेत्रों में एक बहुत ही बृहद असर पे फैला हुआ था। लेकिन वैदिक सभ्यता का जो विस्तार है, वैदिक सभ्यता का सिंधु नदी तो यहाँ पे है, लेकिन वो प्रायद्वीपीय भारत की तरफ नहीं था। ध्यान रखिएगा, प्रायद्वीपीय भारत की तरफ नहीं था, ठीक है। तो वैदिक सभ्यता का विस्तार सिंधु नदी से लेके लगभग गंगेटिक क्षेत्रों की तरफ था और इसका जो विस्तार था दक्षिण भारत के तरफ यहाँ पे नहीं हो पाया था। उसी तरीके से यहाँ पे स्वरूपगत अंतर की हम लोग बात करें तो सिंधु सभ्यता अपने स्वरूप में बिल्कुल ही नगरीकृत थी, नगरीकृत सभ्यता के रूप में मौजूद थी। कई बड़े नगरों के यहाँ पे साक्ष्य मौजूद है, जैसे कि मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा, ऐसे सारे नगर यहाँ पे मौजूद थे। लेकिन यहाँ पे आर्यों का जो स्वभाव था, यहाँ पे पूरी तरीके से वैदिक आर्यों का ग्रामीण सभ्यता से उत्तर वैदिक काल तक आते आते नगरीकृत सभ्यता उतना विस्तृत रूप से नहीं हो पाया था। आर्थिक भिन्नता है, अलग अलग क्रियाकलाप है, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कृषि बहुतायत मात्रा में उच्च, ठीक है, कह सकते हैं कि स्टेज में मौजूद था। कृषि हुआ, कृषि के साथ साथ अधिशेष बचा, विकसित व्यापारिक ढांचा, दूरस्थ वैदेशिक व्यापार हो गया, ठीक है, सब मौजूद था। लेकिन वैदिक संस्कृति में ऐसी कोई संरचना हमें दिखाई नहीं देती है, क्योंकि वैदिक संरचना में अभी भी कहा जा रहा है कि जो कृषि की जितनी ठोस शुरुआत होनी चाहिए उतनी ठोस शुरुआत यहाँ पे नहीं हुई थी। व्यापार वाणिज्य भी यहाँ पे अगर देखा जाए तो बिल्कुल शैशव अवस्था में था, क्योंकि कृषि सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है। कृषि जब यहाँ पे अधिक मात्रा में हो ही नहीं तो व्यापार की जो एक विकसित स्टेज होना चाहिए वो यहाँ पे मौजूद नहीं थी। कुल मिला के देखिए देखा जाए तो सिंधु सभ्यता की अर्थव्यवस्था का स्वरूप बिल्कुल यहाँ पे शहरी एवं बाजारोन्मुख था, जबकि वैदिक संस्कृति का आर्थिक स्वरूप कबिलाई एवं बलि नामक कर पर आधारित था। गिफ्ट इकोनॉमी के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट, उसी तरीके से यहाँ पे सामाजिक भिन्नता के रूप में, तो सामाजिक भिन्नता में वही चीज है एस। यहाँ पे जो समाज था मातृसत्तात्मक के तरफ झुका हुआ था। हड़प्पा कालीन समाज मातृ सत्तात्मक समाज की तरफ झुका हुआ था और यह समाज वर्गीय विभाजन पर आधारित, ठीक है, था, ना कि वर्ण पर आधारित था। तो वर्गीय आधार पर आधारित था, ठीक है। वर्ण व्यवस्था पर किसी भी प्रकार का कोई साक्ष्य यहाँ पे नहीं मिला है। वर्गीय आधार, ठीक है, कोई मान के चलिए कि कोई मजदूर था, कोई व्यापारी वर्ग था, कोई शासक वर्ग था, कोई ब्राह्मण वर्ग था, ऐसा यहाँ पे माना गया है। लेकिन वैदिक काल में इस प्रकार की कोई भी संरचना नहीं थी। वैदिक समाज पितृसत्तात्मक हो गया, पितृसत्तात्मक समाज के रूप में मौजूद था। वर्ण व्यवस्था यहाँ पे हावी हो गया, चतुर्थ वर्ण व्यवस्था आ गया। ऋग्वैदिक काल में कर्म पे आधार था, वहीं उत्तर वैदिक काल तक आते आते पूरी तरीके से या इसके, ठीक है, ब्लड रिलेशनशिप वंशानुगत इसे कर दिया गया। सिंधु समाज में आर्थिक विषमता व्याप्त थी, जबकि ऋग्वैदिक समता, ठीक है, ऋग्वैदिक जो समाज था यहाँ पे समतावादी समाज, ठीक है, दिखाई यहाँ पे देखती है। उसी प्रकार से यहाँ पे है धार्मिक भिन्नता को लेके, तो सैंधव निवासी पूरी तरीके से देवी की माता देवताओं से अधिक थी, चूंकि देवियों की मूर्ति देवताओं की मूर्तियों से यहाँ पे अधिक मिला हुआ है। वहाँ की प्रमुख देवी मातृ देवी की थी। लिंग पूजा और योगी योनि पूजा का प्रचलन था, जबकि वैदिक सभ्यता में मूर्ति पूजा एवं मंदिरों का अभाव पूरी तरीके से यहाँ पे हमें दिखाई देता है। ना कि यहाँ पे मंदिर तो है ही नहीं, मंदिर के साथ साथ कहा जा रहा है कि जैसे कि मूर्ति पूजा हो गया, मूर्ति पूजा का भाव, पुरुष देवता का पूरी तरीके से प्रधानता थी, जैसे कि इंद्र हो गया, इंद्र इंद्र के अलावा अग्नि देवता, वरुण देवता, ऐसे देवता यहाँ पे मौजूद थे। आर्य लिंग पूजा को घृणा की दृष्टि से देखते थे और आर्यों के जीवन में यहाँ पे यज्ञ जो था सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने लगा। उसी तरीके से कुछ वैज्ञानिक अनुप्रयोग के रूप में आप देख सकते हैं कि संदेह काल में वैज्ञानिक मानसिकता थी जो उनके नगर निर्माण हो गया, सिटी नगर निर्माण, बाट माप एक रूपता, किसी भी चीज़ को वस्तु विनिमय प्रणाली के रूप में इसका लोग प्रयोग करते थे। बाट माप एक रूपता के रूप में, नागरिक प्रबंधन हो गया, व्यापारी प्रणाली आदि में परिलक्षित होता है। जबकि वैदिक काल तक आते आते इस मानसिकता का अभाव दिखाई देता है, जहां सिंधु निवासी कांसे के निर्माण में दक्ष थे तथा पाषाण उपकरणों का भी प्रयोग करते थे, वहीं वैदिक काल में कांसे का प्रयोग गौण रहा और यहाँ पे पत्थर का प्रयोग बहुतायत रूप में किया जाने लगा। ठीक है, पत्थर का प्रयोग ठीक है किया भी जाता था, कुछ जगहों पे मिला है और कुछ जगहों पे ठीक है नगण्य के रूप में भी ये मिला हुआ है। वहीं सिंधी निवासियों को लोहे का ज्ञान था, वहीं वैदिक काल में लोहे का प्रयोग किया गया। ठीक है, तो सॉरी उल्टा हो गया, सिंधु निवासियों को लोहे का ज्ञान, ध्यान रखिएगा, लोहे का ज्ञान इन्हें था ही नहीं, इन्हें लेकिन वैदिक काल के निवासियों को लोहे का ज्ञान इन्हें पता था। नेक्स्ट, दृष्टिकोण में अंतर। सिंधु निवासी शांति प्रिय और युद्ध से अलग रहने वाले थे, क्योंकि उत्खनन से अस्त्र शस्त्र के उनके क्षेत्रों में प्रमाण नहीं मिले हैं, जबकि आर्यों का वैदिक आर्यों का जीवन दर्शन में युद्ध की भूमिका केंद्रीय रूप में मौजूद थी। युद्ध ये लोग अच्छा खासा लड़ते थे, वे बराबर युद्धों में संलग्न रहते थे, जिनमें दशराज युद्ध सबसे प्रमुख एक प्रमुख उदाहरण के रूप में मौजूद है। उसी तरीके से है यहाँ पे शिक्षण पद्धति में अंतर। सिंधु सभ्यता में जो भी लिपि का प्रयोग किया जाता था, अर्थात ऐसा कहा गया कि वे लोग लेखन कला से परिचित थे। इसके साक्ष्य उनके मुहरों पर लिखित लेखों व और भी कुछ साक्ष्य हैं, जैसे कि धौलावीरा से मिले शिलापट से होता है, जबकि वैदिक आर्य लेखन कला से परिचित नहीं थे। वहां पर ध्यान रखिएगा, मौखिक वैदिक काल में मौखिक शिक्षा का मौखिक शिक्षा का प्रचलन था। अन्य प्रमुख अंतरों की अगर हम लोग बात करें तो सिंधु निवासी रथ एवं घोड़े के व्यवहार से बिल्कुल ही अंदाज थे। रथ यहाँ पे था नहीं, घोड़े भी ठीक है, शायद ये लोग अब अपरिचित थे, लेकिन आर्यों के साथ ऐसा नहीं था। आर्यों के पास रथ भी हुआ करता था, घोड़े भी हुआ करता था। साथ में कहा जा रहा है कि सिंधु सभ्यता में कला कला का यहाँ पे पर्याप्त विकास हुआ, जिससे कि वे धातु कला, शिल्प कला, मृदभांड निर्माण में दक्ष थे। कांसे की नार नर्तकी की मूर्ति, ठीक है, जो पाई गई है, ये सब इंडिकेट कर रहा है यहाँ पे। लेकिन वैदिक काल में अगर यहाँ पे देखा जाए तो इस दृष्टि से बहुत पीछे थे। सिंधु सभ्यता में कुबड़तार बैल का जो महत्व सर्वाधिक था, जबकि आर्यों के जीवन में यहाँ पे देखें तो ठीक है, गाय गाय का रोल काफ़ी यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो गया। कुल मिला के देखिए रथ, घोड़े सब यहाँ पे मौजूद थे। कला के रूप में हड़प्पा काल जैसे ये लोग तो निपुण नहीं हुए, हड़प्पा काल में इन कला का बेहतर रूप हमें दिखाई देता है। तो कुल मिला के यहाँ पे बात यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों सभ्यताओं के स्वरूप में अंतर है। सिंधु सभ्यता अगर देखा जाए ओवरऑल तो एक नगरीकृत सभ्यता थी, लेकिन वही जो वैदिक काल थी एक ग्रामीण सभ्यता से युक्त एक ग्रामीण संस्कृति के रूप में मौजूद थी। तो कुल मिला के यही था तुलनात्मक अंतर हम लोगों ने कर लिया। उम्मीद है कि आप लोगों का कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर लेक्चर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ शेयर करते रहें। Thanks for watching and God bless you.